श्री शिवाय वस्तुभ्य हर हर महादेव। पूज्य गुरु जी ने अपने YouTube channel के माध्यम से अधिक मास के पूरे महीने में दान करने वाले वस्तुओं की लिस्ट जारी की है। तो उसमें आपको अधिक मास के पहले दिन पान के पत्ते और 33 बतासे दान करना चाहिए। दूसरे दिन पीपल के पत्ते और 33 इलायची दान करना चाहिए। तीसरे दिन चावल का दान सफ़ेद वस्त्र में करना चाहिए। चौथे दिन मूंग के दाने का दान करना चाहिए। पांचवें दिन सफ़ेद ऊन का दान करना चाहिए। छठे दिन कपूर का दान करना चाहिए। सातवें दिन तांबे के दिए में घी रखकर दान करना चाहिए। आठवें दिन तैतीस सफ़ेद फूलों का दान करना चाहिए। नौवें दिन गेहूं की पोटली का दान करना चाहिए। दसवें दिन बीड़े का दान करना चाहिए। ग्यारहवें दिन मोतीचूर के तैतीस लड्डुओं का दान करना चाहिए। बारहवें दिन तैतीस कमलगट्टों का दान करना चाहिए। तेरहवें दिन पीले वस्त्र का दान करना चाहिए। चौदहवें दिन लोहे का दान करना चाहिए। पंद्रहवें दिन कलश का दान करना चाहिए। सोलहवें दिन उड़द की दाल के बने पकवान का दान करना चाहिए। सत्रहवें दिन कंकु और गुलाल का दान करना चाहिए। अठारहवें दिन तैतीस सिक्कों का दान करना चाहिए। उन्नीसवें दिन लाल गुलाब का दान करना चाहिए। बीसवें दिन चने की दाल का दान करना चाहिए। इक्कीसवें दिन स्वर्ण का दान करना चाहिए। बाईसवें दिन कांसे का दान करना चाहिए। तेईसवें दिन गीता जी का दान करना चाहिए। चौबीसवें दिन चौकी और पाटे का दान करना चाहिए। पच्चीसवें दिन सुहाग की सामग्री का दान करना चाहिए। छब्बीसवें दिन गोमुखी माला का दान करना चाहिए। सत्ताईसवें दिन पुरुषों के वस्त्र का दान करना चाहिए। अट्ठाईसवें दिन माला और तैतीस फूलों का दान करना चाहिए। उन्नीसवें दिन कांसे के पात्र में एक लाल वस्त्र रखें, उसमें ग्यारह तुलसी के पत्र, इक्कीस लौंग, ग्यारह इलायची और तैतीस मालपुए का दान करना चाहिए। पूज्य गुरुजी ने बताया है कि अधिक मास में तैतीस मालपुए का दान करना चाहिए। गुरुजी ने बताया कि तैतीस ही मालपुए क्यों दान किए जाते हैं और मालपुए का ही दान क्यों किया जाता है। मालपुए इसलिए दान किए जाते हैं क्योंकि मालपुए में जितने छिद्र होते हैं उतने नरकों में हमारे पूर्वजों को नहीं जाना पड़ता। वे इतने नरकों को छोड़कर परमात्मा के धाम चले जाते हैं, इसलिए मालपुए का दान किया जाता है। और तैतीस मालपुए ही क्यों दान करना चाहिए वो जान लीजिए।
30 मालपुए तो अधिक मास के 30 दिनों के लिए होते हैं। उसके अतिरिक्त 3 मालपुओं में पहला मालपुआ यदि आपने बेटी के घर का अन्न या जल ग्रहण किया हो तो उसका दोष हमें लगता है, तो उस दोष की मुक्ति के लिए। दूसरा, यदि कभी हमने पंडित के घर का, ब्राह्मण के घर का या हमारे गुरुजन के घर का अन्न जल ग्रहण किया हो तो उसका दोष भी हमें लगता है, उस दोष की मुक्ति के लिए दूसरा मालपुआ दान किया जाता है। तीसरा, यदि हमने कभी किसी सूतक के घर का, यानी जहाँ के कोई मर जाता है या किसी के घर में बच्चा जन्मा होता है, उस घर का यदि हमने अन्न जल ग्रहण किया होता है तो उसका दोष भी हमें लगता है, उस दोष की मुक्ति के लिए तीसरा मालपुआ दान किया जाता है। इसलिए अधिक मास में 30 प्लस 3 33 मालपुए दान किए जाते हैं। आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में हर हर महादेव लिखें और ऐसे ही पूज्य गुरु जी के द्वारा बताई गई सभी जानकारी जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन का प्रेस कर लें ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो पाए। धन्यवाद।